हेलो बच्चों, this is one and only doctor Diksha from eSaral. मैं इस वीडियो में हर एक उस बच्चे का वेलकम करती हूं जो क्लास नाइन्थ से टेंथ में आ चुका है, एक नए जोश, एक नए उत्साह के साथ क्लास स्टार्ट तो करना चाहता है, पर सीबीएसई ने बड़ा परेशान कर दिया है कि वो चेंजेस ला रहा है ऐसे कि पता ही नहीं कि ये न्यूज़ सुनने में आ रही है कि टू टाइम्स बोर्ड हो सकते हैं और साथ ही साथ आपकी ऑफलाइन कोचिंग जो है वो बंद होने की न्यूज़ आ रही है। तो बच्चे करना तो बहुत जोश से चाहते हैं कि नहीं इस बार हम बहुत अच्छी परसेंटेज लेके आएंगे, पर सीबीएसई क्या करने देगा। तो बच्चों इस वीडियो को एंड तक देखना, आपके हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन इसी वीडियो में मिलने वाला है। किस तरीके से आप टू टाइम बोर्ड्स को अच्छी परसेंटेज के साथ अचीव कर सकते हैं और ऑफलाइन कोचिंग के बिना भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, मैं आपको सब कुछ बताऊंगी। ठीक है, हम बात करें जब बच्चा नाइन्थ से टेंथ में आता है तो उसे क्या-क्या एक्स्ट्रा करना चाहिए जिससे वो 95 प्लस स्कोर कर पाए, या क्या-क्या वो एक्स्ट्रा लगा सकता है अपनी क्लास में। हम बात करें नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट की और टेंथ क्लास के स्टूडेंट के बीच में डिफरेंस, तो बच्चा स्कूल जाता है, बिल्कुल जाता है, नाइन्थ क्लास का बच्चा भी स्कूल जाता है और टेंथ क्लास का बच्चा भी स्कूल जाता है। बात करें एनसीईआरटी की, क्या नाइन्थ क्लास का बच्चा एनसीईआरटी पढ़ता है? बिल्कुल पढ़ता है, और टेंथ क्लास का बच्चा भी एनसीईआरटी पढ़ता है। अभी तक सेम है, स्कूल भी जाएगा, एनसीईआरटी भी लेगा। बात करें हम नोट्स की, तो नाइन्थ क्लास का बच्चा नोट्स में इतना प्रॉपर नहीं होता है कि कभी बनाए तो भी ठीक है, नहीं बनाए तो भी ठीक है, और बना लिए तो भी ठीक है कि हमें बस एक बार बुक पढ़नी है, मेन एग्जाम से पहले दोबारा रिवीजन करना है और हमारा एग्जाम हो जाएगा। पर टेंथ क्लास के लिए बच्चे के पास प्रॉपर नोट्स होने चाहिए, माइंड मैप्स होने चाहिए, तभी वो फाइनल एग्जाम अच्छे से दे पाएगा। हम बात करें रिवीजन की, तो नाइन्थ क्लास में रिवीजन की इतनी जरूरत नहीं होती, टू टाइम्स अपनी एनसीईआरटी पढ़ ली तो भी मोर देन सफिशिएंट है। तो रिवीजन यहाँ पे वन और टू टाइम्स तक हो जाए तो ठीक है। जब हम टेंथ क्लास की बात करें तो टेंथ क्लास में अच्छा स्कोर करने के लिए आपके पास चार से पांच टाइम का क्या होना चाहिए, रिवीजन होना मस्ट है। तो ये चीज अभी यहाँ पे नोट्स में आ गई और रिवीजन में आ गई, अभी तक डिफरेंस हमें देखने को मिला है। हम बात करें फाइनल एग्जाम की, तो नाइन्थ क्लास के बच्चे के जो फाइनल एग्जाम होते हैं वो स्कूल ही कंडक्ट कराता है, पेपर भी वही टीचर, स्कूल टीचर्स ही बनाते हैं और वही चेक करते हैं, तो कहीं ना कहीं रिलैक्स है कि हाँ टीचर ही बना रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा कम स्ट्रेस है। पर टेंथ क्लास स्टूडेंट की बात करें तो फाइनल एग्जाम बोर्ड्स बनाता है, पर बोर्ड्स भी इस बार टू टाइम्स आपके एग्जाम बनाने वाला है, तो यहाँ पे भी थोड़ी सी दिक्कत आने वाली है बच्चों को कि फाइनल एग्जाम यहाँ स्कूल बना रहा है, स्कूल टीचर बना रहा है, और यहाँ पे हम बात करें तो बोर्ड्स टू टाइम्स, ऐसा मैं लिख रही हूँ कि टू टाइम्स बोर्ड एग्जाम होंगे। और गाइडेंस की, नाइन्थ क्लास के बच्चे को कोई एक्स्ट्रा गाइडेंस की जरूरत नहीं है। जैसा जैसा स्कूल टीचर उसको गाइड करता चला जाता है वैसा वैसा अगर उसने कर लिया तो आराम से अच्छी परसेंटेज बना लेगा। पर बात करें 10th क्लास की कि किस तरीके से पेपर को देखना है, किस तरीके से एनालाइज करना है, किस तरीके के क्वेश्चन पहले सॉल्व करने हैं, कौन से बाद में करने हैं, तो गाइडेंस की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है 10th क्लास में। बिल्कुल यहाँ पे जरूरत नहीं है इतनी गाइडेंस की। नाइन्थ क्लास के बच्चे को इतनी गाइडेंस नहीं है, जैसा स्कूल टीचर बोलेगा वैसा वैसा बच्चा करता चला जाएगा, क्योंकि पेपर वही बन रहा है और वही चेक हो रहा है, तो क्या गाइडेंस। जबकि 10th क्लास में बच्चा पढ़ता स्कूल में है पर कॉपी चेकिंग बोर्ड में होती है, तो गाइडेंस मस्ट है। ठीक है, हम बात करें टाइम मैनेजमेंट की, तो टाइम मैनेजमेंट अगर टाइम की बात करें तो नाइन्थ क्लास के बच्चे को टाइम ज्यादा मिलता है अपने एग्जाम, फाइनल एग्जाम के लिए, जबकि 10th क्लास में क्या होता है, लॉन्ग टाइम होता है यहाँ पे, है ना, लॉन्ग टाइम होता है यहाँ पे, जबकि यहाँ पे टाइम बहुत शॉर्ट है। ठीक है, टाइम बहुत ही शॉर्ट है, यहाँ टाइम बहुत ही शॉर्ट है, यहाँ पे 10th क्लास में टाइम बहुत शॉर्ट है। और इस टाइम में आपको क्या करना है, अपने फाइनल एग्जाम के लिए 4 से 5 बार रिवीजन के साथ आपको एग्जाम देना है। तो बात करें यहाँ पे 5 ऐसे पॉइंट्स आ गए हैं जहां पे आपको गाइडेंस की बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको चलना पड़ेगा। ये सारी चीजें कैसे आप सॉल्व कर सकते हो, किस तरीके से अच्छा स्कोर कर सकते हो, मैं आपको बताने वाली हूँ। नोट्स की बात करें तो नोट्स आप बना ही लोगे, जैसे जैसे आप पढ़ते चले जा रहे हो वैसे वैसे अपने नोट्स बनाने आप स्टार्ट कर दो। रिवीजन की बात करें तो रिवीजन के लिए हम हैं ही आपका 4 से 5 बार फाइनल एग्जाम तक आपका रिवीजन हम करवा देंगे। फाइनल एग्जाम बोर्ड ही लेगा, ठीक है, उसके लिए गाइडेंस हम देंगे आपको। और टाइम मैनेजमेंट इस तरीके से रहेगा कि आपका जितना टाइम है उसमें अगर फर्स्ट टाइम बोर्ड एग्जाम की बात करें, अगर आपका दिसंबर तक भी हो रहा है, नवंबर तक भी हो रहा है, तो भी आपका 2 से 3 टाइम्स में आपका रिवीजन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, आगे हम बात करें कि 10th क्लास के स्टूडेंट को किस किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी। भाई एनसीईआरटी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, एनसीईआरटी ले लेना। बात करें नोटबुक की, ठीक है, हर सब्जेक्ट की कम से कम 2 या 3 नोटबुक तो बनानी ही पड़ेगी आपको। प्रैक्टिस की नोटबुक अलग बनेगी, नोट्स की अलग बनेगी, ठीक है, ठीक है। उसके बाद करें स्टेशनरी की, तो बहुत अच्छी स्टेशनरी भी ले लेना भाई, ठीक है। इसके बाद बात करें स्टडी मटेरियल की आपको कैसा चूज करना चाहिए। देखो यहाँ पे मैं बात करूंगी, दो टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं। एक पहले टाइप का स्टूडेंट क्या होता है कि वो एनसीईआरटी लेगा, वो एक ही चैप्टर को एक बार पढ़ेगा, 2 बार पढ़ेगा, 3 बार पढ़ेगा, उसके बाद क्या करेगा, उसके क्वेश्चन सॉल्व करेगा, फिर प्रैक्टिस शीट सॉल्व करेगा, है ना, नोट्स बनाएगा। तो ये थोड़ा लेंदी प्रोसेस हो जाता है क्योंकि एनसीईआरटी एक बार पढ़ के पूरी समझ नहीं आती। कम से कम एक चैप्टर को 2 से 3 बार पढ़ना बहुत जरूरी है, उसके पीवाईक्यूज लगाने से पहले, उसके बैक साइज एक्सरसाइज करने से पहले। दूसरे टाइप का बच्चा क्या होता है कि वो वीडियो लेक्चर्स देखता है, एनिमेटेड वीडियो लेक्चर्स देखता है, जिससे जो इमेज है, उस टॉपिक की जो इमेज है वो उसके माइंड में फिक्स हो जाती है कि हाँ ये टॉपिक ये कहना चाह रहा है। फिर उसके बाद वो क्या करेगा, वीडियो लेक्चर्स देखने के साथ साथ एनसी ईआरटी भी रीड करता हुआ चलेगा, ठीक है। ये साथ साथ मैनेज हो जाएगा, वीडियो लेक्चर के साथ एनसीईआरटी पढ़ सकता है। उसके बाद प्रैक्टिस शीट सॉल्व कर लेगा, लाइव क्लास तो चल ही रही है बच्चे की, ठीक है। फिर उसके बाद वो क्या करेगा, जो भी उसको डाउट आ रहे हैं प्रैक्टिस शीट सॉल्व करने के बाद, लाइव क्लास लेने के बाद डाउट सॉल्विंग ऐप है, ठीक है। फिर एनसीईआरटी सोल्यूशन ले लेगा, उसके बाद AITS all India test series ले सकता है वो, और उसके बाद स्टेट लेवल एग्जाम भी देता रहेगा। ये बात हुई उसके बोर्ड एग्जाम की। इसके बाद जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चा होगा वो 10th बोर्ड एग्जाम के साथ साथ अपने नेशनल लेवल एग्जाम ओलंपियाड की भी तैयारी करेगा। वो कैसे पॉसिबल है? सिर्फ esaral के साथ ही पॉसिबल है, क्योंकि हम इतना सब कुछ देने के बाद ये वाला मैटर जो ओलंपियाड का मैटर होता है वो बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। हम आगे बात करें कि इसी के साथ esaral एक नया फीचर लेके आ रहा है कि बच्चा अब ऑफलाइन कोचिंग नहीं जा पाएगा, तो उसके लिए भी हमने अपना एक फीचर लाया है कि वो घर पे ही होमवर्क गाइडेंस ले सकता है। esaral की टीम उसे घर बैठे गाइड करेगी कि किस तरीके से वो जो भी उसे होमवर्क मिल रहा है, जो भी असाइनमेंट मिल रहा है, उसे कैसे कंप्लीट करेगा। तो हो गई ना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व। दो टाइम बोर्ड एग्जाम भी विद रिवीजन हो सकता है, साथ ही साथ जो आपकी प्रॉब्लम थी कि वो ऑफलाइन कोचिंग नहीं जाएगा तो वो भी अपने पूरी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है, ठीक है। यहाँ तक तो बात हुई कि हम किस तरीके से esaral की ऐप से आप तक पहुंचेंगे। जो बच्चे हम तक नहीं पहुंच पाते उन बच्चों के लिए भी हम यूट्यूब पे वन शॉट वीडियोस लाते हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लाते हैं, बहुत सारे सेशंस लाते हैं, पीवाईक्यूज लाते हैं, ताकि कोई भी बच्चा एक भी पॉइंट मिस ना कर सके, ठीक है। तो ये चीज़ है, इस चीज़ के लिए आप हम तक किस तरीके से जुड़ सकते हैं, तो चैम्प कोर्स है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाके एनरोल कर लो। सीट्स बहुत लिमिटेड है, सिर्फ 500 बच्चों के लिए है ये सीट्स, ठीक है। और कुछ बच्चों को ही फ्री में ओलंपियाड कोर्स का फ्री में ऑफर मिलेगा, तो अभी खुद को इनरोल कर लो, है ना। तो ये चीज़ हो गई कि किस तरीके से आप अपने टू टाइम बोर्ड एग्जाम को क्रैक कर सकते हो with good percentage. Good luck for your board exam.